हलो फ्रेंज राजेंदर क्रेटिविटी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है डियर फ्रेंज आज की वीडियो डिरेक्टली एलेटेड है गोल्डन फॉरस्स के सभी इन्वेस्टर्स की क्वेरी से लेटेड हमें बहुत से इन्वेस्टर्स ने mail के थरू, watch App के थरू और हमारी previous वीडियो पे comment करके बहुत सी queries raise कर एं आज उन्ही queries का answer हम इस वीडियो में देने की कोशिस करेंगे Dear friends, साथ में हमने सभी इन्वेस्टर्स की help के लिए एक ऐसा platform लेके आएं जिस platform में सभी investors अपनी हर तरह की queries का answer बड़े ही असानी से पा सकते हैं और बड़े ही easy तरीके से अपना claim process कर सकते हैं ये सब जानने के लिए आपको ये वीडियो अंतक देखना होगा आज की वीडियो सभी investors के लिए बहुत ज़्यादा important वीडियो है इस वीडियो के बाद आपको किसी भी तरह की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा तो friends इस वीडियो को अंतक देखना ना भूले आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से एक छोटी सी गुजारी से है कि प्लीज हमारे चैनल यानी रजिंदर के टिविटी को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें रेड बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद वैल आइकन दबाना ना भूले ताकि जैसे ही हम किसी भी नए अपडेट के साथ गोल्डन फोरेस्ट से लेटेट कोई भी वीडियो अपलोड करें उस वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच आए फ्रेंस पहले तो सभी गोल्डन फोरेस्ट इन्वेस्टर्स को बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने हमें हमारी प्रिवेस वीडियो में बहुत ज़ी चैदा प्यार दिया और हमारी वीडियो पे बहुत अच्छी अच्छी कमेंट करीं और हमने भी अपने end से सभी इन्वेस्टर्स की help के लिए और उनका reply, best से best reply करने की कोशिस करी है हम सभी investors की queries आप सभी के साथ share करना चाहते हैं Dear friends, queries कुछ इस तरह से थी, आप देख सकते हो हमने बहुत सी queries का answer भी दिया है और हम आसा करते हैं कि ये answers सभी investors के लिए helpful रहा होगा Dear friends, कुछ queries हमें email पे भी आई थी, आप देख रहे हो पटेल जी ने हमें email किया था और हमने इन्हें reply भी किया है आप देख रहे हो हमें बहुत सी emails आई है चलते हैं पहली comment की तरफ सुदेश जी ने हमें comment कर रहा था कि account invalid आ रहा है मैं सभी investor भाईयों से एक बात clear करना चाहता हूँ जिनका भी account invalid आ रहा है claim करतीवार उन्हें सिर्फ यदि वो तीनों तरीके जो की वहाँ पे claim format में दिये हैं अगर उसके बाद भी account number invalid आ रहा है तो please आप अपने form जो form हमने वर्टसक ग्रूप में upload किया है और अपनी वीडियो के description box में भी दिया है उस format को भरिये और आपके पास जो भी document है चाहे वो jirox है या original है उनकी एक copy आप उसी address पे भीजें जिसका address हमने अपनी previous वीडियो में भी आपके साथ discuss किया है और साथ में हमने उसका link भी अपने वीडियो के description box में दिया है आप बड़े ही असानी से वहां से उस link से address जान पाओगे और आप जितना जल्दी हो सके अपने document कमपनी को जरूर भीज दें आपकी ये problem बहुत ही जल्दी resolve हो जाएगी साथ में friends एक काम करना ना भूले आप अपने जो भी document भेजे हैं उन document की scan copy अपने पास रख लें और company को भी एक mail कर दें जो आपने spill post के जरीए आप document company को भेज रहे हो वही document आप scan करके एक mail के थुरू भी company को जरूर भेजे ताकि in future आपके पास एक reference रह जाए कि आपने ये document इतनी तारीक को भेजे थे dear friends चलते हैं दूसरी queries के तरफ और friends दूसरी जो सबसे important queries निकल के आ रही है कि हमारे पास receipt ही नहीं है या हम से अपनी जो receipt है हमने 2004 में भेज दी है और हमारे पास account number ही नहीं है और तीसरी जो major queries निकल के आ रही है वो queries है कि हमने पैसे तो deposit करा दी है बट हमारे पास जो original receipt है account number है वो detail हमारे तक नहीं आई है dear friends इस तरह के सभी investor भाईयों को एक चीज का ध्यान रखना होगा कि आप please आपकी जो भी detail है जैसे मालो आपका जो जिस नाम से आपने जो भी policy ली थी उस policy की detail और जो भी receipt जो भी whatever आपके पास document है उस document की scan copy अपने पास रख लें जिरॉक्स copy अपने पास रख लें और जो भी आपने document scan किये हैं वो scan document आप company को जरूर mail करें ताकि वहां से आपका कुछ नाउस detail अगर master computer से इस समय होगी तो वो आपको फॉरन वहां से mail reply कर देंगे कि आपको किस तरह से अपना claim process करना है इस तरह से बड़े easily वो सभी investor भाई जिनके पास receipt नहीं है या उनकी receipt गुम होगी है वो बड़े असानी से अपना claim process कर पाएंगे friends ये possible नहीं है कि हम किसी भी investors का नाम के साथ उसे सर्च कर पाएं हमने बहुत ज़्यदा try किया बट हम success नहीं हो पाएं क्योंकि more than 36 lakh investors है और 36 lakh investors के नाम पे maximum एक ही सेम नाम के बहुत ज़्यदा investor होंगे तो ये इस तरह से by name investors का नाम नाम से data fetch करना बहुत ज़्यदा मुस्किल है तो मैं सभी investor भाईयों से request करता हूँ कि आप please company को जरूर mail करें जो भी document है वो scan copy के साथ जरूर mail करें अपने नाम अपने data worth और जिस टाइम आपने वो policy ली थी है याद आपको याद है तो company को mail करें वहाँ से आपको कुछ ना कुछ response बहुत ही जल्दी मिल जाएगा और वो आपको suggest कर देंगे कि आपको actual में claim मिलेगा या नहीं मिलेगा अगली queries के तरफ चलते हैं friends हम एक बात और clear करना चाहते हैं कि हमें बहुत से investors ने queries करी है कि हमारा नाम change हो गया है हमारे जिनोंने जो policy या पैसा invest किया था उनकी death हो चुकी है तो हम claim किस तरह करें dear friends यदि कुछ इस तरह का case है तो please आप instructions को बड़े ही ध्यान से पढ़ें जब भी आप claim कर रहे हो इसका link भी हम वीडियो के description box में दे देंगे बट automatically आप google में simply golden forest भी search करोगे तो आपके सामने जो पहला सबसे पहला page खुलता है वो यही खुलता है आप simply google में search करिए और इस page पे आप बड़े ही easily तरीके में पहुंच आओगे हमने last की वीडियो में भी इस तरह का बहुत बार discuss किया है तो इसको discuss करने की जुरूरत नहीं है यह पूरी की पूरी instructions claim करने वाले के लिए जुरूरी है प्लीज जब भी आप claim करें इस प्रोसेस इन instructions को जुरूर read out करें आप check कर सकते हो यहाँ पे पूरी की पूरी instructions यहाँ पे दी गई है कि actual में आपको claim किस तरह करना है और किन किन बातों का claim करती वार आपको ध्यान रखना है डिये फ्रेंस यह matter हमने अलड़ी death वाला matter जो है हमने अलड़ी last video में discuss किया हुआ है तो मैं दुवारा से repeat करता हूँ क्योंकि हमें बहुत सी emails आ रही है इस problem से लेटेड और बहुत सी comments आ रही है हमें ग्रूप में कि इसके लिए हम क्या करें यदि फ्रेंस इन्होंने conditions दी है In the event of death of depositor, he is her legal hire should submit death certificate of deceased depositor यानि कि यदि किसी भी जिन्होंने उसने policy ली थी यदि उनकी death हो गई है तो वो उनके जो legal hire है या nominee है वो उनका claim process कर सकते हैं बट उन्हें जो है उनकी death certificate है वो committee को submit करवाना होगा और उसी तरीके से उनका claim process हो जाएगा मैं सभी investor भाहियों से एक request करता हूँ कि आप claim करने से पहले हमेशा instructions को धन से read out कर लें ताकि आपको आगे किसी भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े friends इस तरह almost सारी जो दिखते हैं वो बहुत ही ज़्यादा comments दिखते हैं वो हम already discuss कर चुके हैं इसके लाबा अभी तक हमें कोई ऐसी दिक्कत सामने नहीं आई है कि जो हम आपके साथ discuss करें या उनका आपको solutions दे हमने already अपनी previous वीडियो में सारी की सारी problems का solutions दे दिया है और investors भाईयों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा helpful हमने एक group बनाया है वो group है WhatsApp group का dear friends हमने आज से तकरीबन एक हफ्ता पहले एक WhatsApp group बनाया था उस WhatsApp group में हमने All India की investors अपने साथ जोड़े थे बट अभी हम वो WhatsApp group remove कर रहे हैं क्योंकि हम WhatsApp में simply 200 से यान कि 250 से ज़्यादा investors जोड़ नहीं सकते तो इसलिए हमने टेलीग्राम में एक group बनाया है उसके जरिए हमारे साथ maximum 10,000 investors एक ही group में जूड़ सकते हैं यानि कि यदि एक group में 10,000 investors होंगे पूरे All India से तो आप समझ सकते हो कि आप अपनी queries का answer जैसे ही उसमें message डॉप करोगे बड़े ही easily आप आपको आपका queries का answer मिल जाएगा और हमें WhatsApp group से ही यही reference मिला क्योंकि हमने जैसे ही WhatsApp group मनाया बहुत से ऐसे investors थे कि उन्होंने अपनी जो problems थी जिस तरह से उन्होंने problems resolve करी थी उन problems का solution एकदम उस group में डाल दिया उस solution से ही बाकी के सभी investors भाईयों की help automatically हो गई तो friends मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ की please हमारे टेलिग्राम बाले group को जरूर जोईन कर लें ये group आप सबके लिए बहुत ज़्यादा फाइदेमन group है और इस group में जैसे ही कोई भी update आता है हम सबसे पहले वीडियो इवन वीडियो बनाने से पहले भी उस update को उस group में डाल देते हैं जिससे की जितने वी investors हमारे साथ जोड़े हैं उन investors को बहुत ही जल्दी update मिल जाता है और मैं सभी अपने investor भाईयों से भी request करता हूँ कि यदि आपके लिए वो group फाइदेमन्द है तो please आप हमारी वीडियो में जरूर comment करें और सबसे important चीज़ मैं सभी जो भी agent भाई थे agent भाई जिन्होंने ये policy start कराई थी और बहुत से investors का पैसा पैसा और plus जो भी उनकी account खोलने में help करी थी वो agent हमारे साथ ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ें ताकि यदि आपके पास कोई भी data है तो please वो data आप हमें email के थरू, wordsec के थरू, हमारे telegram के थरू, किसी भी medium के थरू आप हमें भेज सकते हो वो data हम सभी investors भाईयों के साथ share करेंगे यानि कि बहुत से investors ऐसे हैं जिनके पास account number ही नहीं है, उनके पास receipt ही नहीं है, उनके पास actual data ही नहीं है, तो वो claim ही नहीं कर पा रहें यदि आपके पास कुछ भी data है इस से related तो please आप हमारे group को जुरूर जोइन करें और group में जोइन करने के बाद वो data जुरूर share करें और साथ में सभी investor भाईयों से मैं एक द्वारा से request करता हूँ कि आपने जिन भी agent से policy करवाई थी, प्लीज एक बार उनसे जुरूर मिले और उनसे एक request करें कि यदि आपके पास कुछ भी helping document है तो वो please उस area के document जुरूर इस group में share करें अगर मान लो यदि पूरे all India हर हमारे साथ all India के हर state से investors जुड़े हैं और हर state से यदि मान लो हमारे साथ investors जुड़े हैं तो वो अपने agent के साथ भी उनके अच्छे relations होंगे मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आप agent को force करें क्यूंकि आप नहीं मानोगे सबसे ज़्यादा जो helpful अभी है वो आज की date में agent ही है क्यूंकि उनको सबसे ज़्यादा इस claim process के बारे में पता है और उनके पास यदि आपके document गुम है तो उनके पास उन्होंने बहुत से अजेंट आप अपने agent से बात करिए और उनको ज़्यादा से ज़्यादा agent इस group के साथ जोड़िए ताकि जो भी information उनके पास होगी वो information automatically इस group में आ जाएगी और easily पूरे all India के जितने भी investors भाई हैं उन सभी investor भाई की help automatically हो जाएगी और आपको किसी भी problem का सामना नहीं करना और अभी current में जो process हो रहा है वो 70% वाले claim के लिए process हो रहा है एंड में जैसे ही 30% वाले process का claim भी start होगा तो हम उसके लिए भी आपको update करा देंगे dear investors आपने भरोसा करके अपना बहुत सा पैसा invest किया है रजिंदर केटीविटी का ये वादा है कि हमें जितना भी update मिलेगा claim से related आपको जितनी भी problems आई हम हर संभब कोशिस करेंगे कि हम आपकी help कर पाएं ताकि आपका पैसा आपको बापिस मिल जाए dear investors मैं एक बात और आपके साथ share करना चाहता हूँ हमें नहीं golden forest company ने आपके लिए या हमें golden forest company की तरफ से कोई पैसा नहीं मिला है कि हम उस पैसे को लेके आपकी help करें या हमें golden forest company ने sponsor नहीं किया है कि हम आपकी help करें हम सिर्फ और सिर्फ YouTubers हैं और हमने अपना channel चला रहे है रजिंदर creativity और हम हर कोशिस कर रहे हैं कि हम हर तरह का update जो भी update हमें मिले उस update की वीडियो बना कर आप तक पहुंचा सकें ताकि सभी investors भाईयों की help हो सकें हमारा सिर्फ यही motive है कि आपका जो पैसा आपने invest किया है वो पैसा एक एक रुपए आपको बापिस मिल जाए यानि कि जितना भी total पैसा invest किया है उस total का total पैसा आप तक पहुंचा है friends यदि आपको हमारा content हमारा theme हमारा जो भी target है वो पसंद आए तो please रजिंदर creativity को अपनी जादा से जादा sport के साथ इस red button को दबा के इंडिया में more than 36 lakh investors है यदि मालो 36 lakh investors हमारे साथ जुड जाते हैं हमारे channel को subscribe कर लेते हैं तो हमारे लिए एक बहुत ही गर्ब की वात होगी कि हम सभी investors के लिए helpful यन ही मालो यदि मैं रजिंदर हूँ मेरा नाम रजिंदर सिंग है मैं छोटा सा इंसान हो इंडिया का यदि मैं 36 lakh persons के साथ connect हो रहा हूं और 36 lakh persons की help कर रहा हूं तो ये मेरे लिए बहुत ही गर्ब की बात होगी रियली में इससे ज्यादा मैं आपसे कुछ नहीं कहना चाहता है तो प्लीज मेरे साथ जुड़े मेरी टीम को स्पोर्ट करें और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें रेड बटन दबा के और जैसे ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं प्लीज बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जैसे ही हमें किसी नए अपडेट मिले और हम इस अपडेट की वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिपकेशन आप तक बड़ी असानी से पहुंच जाएं और इन्वेस्टर भाईयों आपको किसी वी तरह की प्रॉलम्स आ रही है आप कमेंट करिए, मेल करिए हमें जैसे ही समय मिलता है हम आपकी हर क्वेरिस का बैस से बैस अंसर देने की कोसिस करेंगे और हमेशा आपके साथ तब तक रहेंगे जब तक रहेंगे तो हम in future जब तक जिन्दा है तब तक रहेंगे बट आपकी help हम तब तक करते रहेंगे जब तक आपका claim पूरी तरह process नहीं हो जाता तो इसलिए friends हमारी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल को subscribe करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद साथ में यदि आपको हमारा content पसंद आता है तो please आज आप दिखा देजिए कि इंडिया में viewers की कितनी powers है हमारे चैनल को subscribe करिए comments के साथ best से best वीडियो और best से best content आपके लिए लेके आएंगे धन्यवाद जय ही जय भारत